Friends and dear students, today we are talking about muscles and muscle structure. तो थोड़ा सा मसल्स के बारे में बात करते हैं। मसल्स के पार्ट्स कौन-कौन से हैं और उनको किस बेस पे हम डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो देखते हैं। तो यहाँ पर आपको दे रखा है कि जो मसल्स है, मसल्स के बारे में आपको क्या जानना है। देखो, मसल्स की अगर हम बात करते हैं ना, मसल्स की अगर हम बात करते हैं तो मसल्स जिसको आप हिंदी में कहते हो पेशी, क्या कहते हो? पेशियां अपने शरीर में होती हैं भाई, पेशियां अपने शरीर में होती हैं। और देखा जाए तो पेशियां लोकेशन के आधार पे अलग-अलग होती हैं। लोकेशन के आधार पे होती है, प्रियंस के आधार पे होती है और नेचर के आधार पे होती है भाई, रंग रूप के आधार पे, स्थान के आधार पे और एक काम करने के आधार पे, नेचर के आधार पे। तो इस बात को यही समझे कि जो आपकी मसल्स है वो स्थान के आधार पे तीन प्रकार की होती हैं, लोकेशन के आधार पे तीन प्रकार की होती हैं। एक कंकाली पेशी, कौन सी? कंकाली पेशी। दूसरी है, दूसरी जो आपकी पेशी है वो है अतरंग पेशी, और तीसरी जो पेशी है वो है आपकी हृदय पेशी, हृदय पेशी। आप इसको बोलोगे skeletal muscles और विसरल मसल्स और कार्डियक मसल्स, तीन मसल्स हो गई। हिंदी मीडियम वाले याद रखेंगे और वैसे इंग्लिश में याद रख लो यार इनके नाम, अगर बेटर है, ज़्यादा अच्छा रहेगा। बाकी आपको मैं हिंदी में बोल रहा हूँ। कौन कौन सी? कंकाली पेशी, अतरंग पेशी और हृदय पेशी। कौन सी पेशी? हृदय पेशी, ठीक है। अच्छा, अब आप इनकी नेचर की बात करते हो तो नेचर इनके दो प्रकार के नेचर होते हैं, या तो ये ऐच्छिक होगी या अनैच्छिक होगी, या तो वॉलेंट्री होगी या इनवॉलेंट्री होगी, दोनों कंडीशन में ये इसका नेचर हो गया। अब अगर आप बात करते हो इसकी अपीयरेंस की आप बात करते हो या फिर इसके रंग रूप की अगर हम बात करें तो ये, ये इसके रंग रूप को अगर हम देखें तो या तो ये स्मूथ होगी या स्ट्रेट होगी, या तो ये स्मूथ होगी यानी ये स्ट्रेट, या तो आपको ये चिकनी पेशी मिलेगी या रेखित पेशी मिलेगी जिसमें लाइनिंग लाइनिंग मिलेंगी, ठीक है। चिकनी पेशी को आप अरेखित पेशी भी कह सकते हो। तो कुछ इस प्रकार से हम बात करते हैं। बाकी मसल्स एक प्रकार का टिश्यू होता है भाई, मसल्स एक प्रकार का टिश्यू होता है और इसकी जो ओरिजिन है वो मेसोडर्म से होती है, इसकी उत्पत्ति मेसोडर्म से होती है। देखो मैं आपको एक चीज़ बताऊं, इस बात को अच्छे से समझना कि जो अपनी जो बॉडी होती है, अपनी बॉडी जब बनती है तो अपने शरीर की पहली कोशिका कौन सी होती है भाई?
अपने शरीर की पहली कोशिका कौन सी होती है? जाइगोट। कौन सी होती है? जाइगोट। तो जो जाइगोट है वो जब बन जाता है और ये डिप्लॉइड होता है और इसमें क्लीवेज स्टार्ट हो जाता है, विदलन स्टार्ट हो जाता है। जैसे लगातार समसूत्री विभाजन होंगे, माइटोसिस होंगे, समसूत्री विभाजन के फलस्वरूप विभिन्न प्रकार की कोशिकाएं बनेंगी। अच्छा, इतनी प्रकार की ये कोशिकाएं बन रही हैं, विभिन्न प्रकार की कोशिकाएं बन रही हैं, तो अब आप ये एक आइडिया लगाओ, इन विभिन्न प्रकार की कोशिकाएं, एक कोशिकाओं का गुच्छा बन गया, फिर इनसे अलग अलग चीज़ें कैसे बन रही हैं शरीर की। तो इसलिए इनको डिवाइड करके रखता है, अपनी बॉडी भी इनको डिवाइड करके रखती है। हमारे शरीर में पहले ये तीन स्तर बनते हैं, एक तो एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म। तो कुछ बॉडी के पार्ट्स जो होते हैं एक्टोडर्म से बन रहे हैं, जैसे मान लो ये चार सेल है, ये एक्टोडर्म में आ गई, ये ये है, ये मीजोडर्म में आ गई, ये है, ये एंडोडर्म में आ गई। तो ये एक्टोडर्म वाली जो सेल है ये कुछ पार्ट बना रही है शरीर के, जैसे कुछ भी बना दिया इसने, लीवर वगैरह जो भी है बना दिया। मीजोडर्म वाली कुछ अलग पार्ट बना रही है, एंडोडर्म वाली कुछ अलग पार्ट बना रही है। इस प्रकार से अगर हम देखें तो जो टी मसल्स है वो किससे बनती है? मीजोडर्म से बनती है। किससे बनती है? जैसे उत्तेजनशीलता, संकुचनशीलता, प्रसार्य, ठीक है, या प्रत्यास्था का गुण, हाँ ये इलास्टिसिटी हो गई, ठीक है, प्रत्यास्था का गुण, ठीक है, संकुचनशीलता, कॉन्ट्रैक्ट होने का गुण, उत्तेजनशीलता, एक्सेबिलिटी हो गई, ठीक है। अगर इसको हम देखें तो ये जो चीज़ है ना, ये कुछ इस तरीके से समझो। देखो प्रत्यास्था का मतलब क्या होता है? प्रत्यास्था का मतलब क्या होता है? प्रत्यास्था का मतलब होता है जैसे खींचना एक तरीके से, इलास्टिसिटी। और प्रसार्य का मतलब क्या होता है? फैल गया फिर वापस अपनी पोजीशन में भी आ जाता है, वापस अपनी पोजीशन में ही आ जाता है, फैल गया फिर पोजीशन में भी आ जाता है वापस से, ठीक है। इनके इंग्लिश वाले, इनके इंग्लिश वर्ड दे रखे हैं, आप एनसीईआरटी में देखना, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो मसल्स का जो डिवीजन है वो किस बेस पे किया जाता है भाई? लोकेशन के बेस पे, अपीयरेंस के बेस पे और नेचर के बेस पे, यानी स्थान के बेस पे, रंग रूप के आधार पे और प्रकृति के आधार पे, तीन तरीके से इसका क्लासिफिकेशन किया जाता है मसल्स का। तो लोकेशन के आधार पे तीन प्रकार की मसल्स होती है, स्केलेटल, विसरल, कार्डियक। स्केलेटल को आप कहते हो कंकाली पेशी, विसरल को आप कहते हो अतरंग या विसरल भी कह सकते हो आप, विसरल भी कह सकते हो आप, और इसको आप हृदय पेशी या कार्डियक कहना ही ज्यादा बेटर रहेगा, आप इसको कार्डियक कह सकते हो।
अगर रंग रूप में देखो तो क्या तो स्मूथ होगी या स्ट्रेटेड होगी, यानी या तो चिकनी होगी या रेखी होगी। आप इसको या तो चिकनी बोलोगे और इसको रेखित बोलोगे, ठीक है। नेचर की अगर हम बात करें वॉलेंट्री और इनवॉलेंट्री, या तो ऐच्छिक होगी या अनैच्छिक होगी, या तो अपने वश में होगी जिससे हम काम करवा सके। जैसे मैं आपको बोलूं कि मुट्ठी बांधो आप, तो आप आसानी से बांध सकते हो, ठीक है, क्योंकि ये क्या हो गई फिर, वॉलेंट्री हो गई। क्या हो गई? वॉलेंट्री हो गई। अब मैं ऐसे बोलूँ आप अपनी हार्ट बीट को कंट्रोल करो तो आप नहीं कर पाओगे, ये किस में चली गई? इनवॉलेंट्री में चली गई। तो शरीर की कुछ पेशियां जो होती हैं वो वॉलेंट्री होती हैं। ऑब्वियसली एक चीज़ आपको पता लग गया होगा यहाँ बोलने से, जितनी भी skeletal muscles होती हैं वो सारी वॉलेंट्री केस में आती हैं। किस में आती हैं? क्योंकि skeletal muscles वो होती हैं जो आपके कंकाल तंत्र से जुड़ी रहती हैं। जो आपके कंकाल तंत्र से जुड़ी रहती हैं उनको आप skeletal muscles कहते हो। तो आप देख लो अपने कंकाल तंत्र से जो भी मसल्स जुड़ी हुई है, आप हाथों को यूं मूव कर लेते हो, सीधा कर लेते हो, पैरों को मोड़ लेते हो, गर्दन को घुमा लेते हो, सारी कंकाल तंत्र से जुड़ी मसल्स हैं। तो इन सब पे आपका कंट्रोल है, इन सब पे आपका कंट्रोल है। विसरल और कार्डियक की अगर हम बात करें तो ये दोनों जो होती हैं इनवॉलेंट्री केस में चली जाती हैं, या अनैच्छिक पेशियाँ होती हैं। कौन सी पेशियाँ होती हैं? अनैच्छिक पेशियाँ होती हैं, ठीक है। कार्डियक हार्ट वाली होती हैं, हम इनको आगे डिटेल से देखते हैं। अगर skeletal muscles की देखें तो एसोसिएट विथ स्केलेटल या नियर द skeletal, यानी वो पेशियां जो कंकाल के समीप होती हैं उनको आप कंकाली पेशियां कहते हो। कौन सी पेशियां कहते हो? कंकाली पेशियां। जो अपने कंकाल के समीप होती है उनको आप कंकाली पेशियां कहते हो, ठीक है। इनके अंदर अगर आप देखो तो इनको अगर आप माइक्रोस्कोप से अगर आप थोड़ा सा कट सेक्शन ले हो, जैसे यहाँ की मसल्स का कट सेक्शन लिया और आपने इसको माइक्रोस्कोप के अंदर वो लगा के रखा और उसमें आपने ऑब्जर्व किया तो आपको इसके अंदर लाइनें लाइनें दिखाई देंगी ऐसे। तो ऑब्वियसली आप क्या कह सकते हो, दीज आर नॉट स्मूथ, ये स्मूथ नहीं है, ये कैसी हो गई? स्ट्रेटेड हो गई, ये रेखित हो गई। कैसी हो गई? रेखित हो गई, ठीक है। और वॉलेंट्री है, कैसी होंगी? वॉलेंट्री है। वॉलेंट्री मैंने पहले ही बता दिया, यानी ऐच्छिक है भाई, ये ऐच्छिक है, रेखित है, और किससे जुड़ी हुई होती है? कंकाल से जुड़ी होती है, ठीक है। कई काम करवाती है, जैसे लोकोमोशन का, संचलन का काम करवा रही है, चलने का, चेंज ऑफ बॉडी पोस्चर, आपके बॉडी पोस्चर को चेंज करने में भी काम आती है। बॉडी पोस्चर होता है ना, जैसे चलने का काम कर रही है, अब बॉडी पोस्चर चेंज करने का काम करती है, skeletal muscles ही करती हैं। जैसे आप ऐसे हो और आपने अपना बॉडी पोस्चर ऐसे कर लिया, तो इसमें क्या काम आई? कंकाल तो काम आया, ऑब्वियसली कंकाल काम आया, लेकिन मसल्स नहीं होती तो आप इधर नहीं कर पाते, ना इधर कर पाते। तो आप अपना बॉडी पोस्चर चेंज कर रहे हो with the help of the skeletal muscles.
ठीक है, कार्डियक मसल्स का और विसरल्स जो मसल्स है इनका यहाँ पे कोई रोल नहीं रहेगा। आपकी मूवमेंट के लिए, आपके लोकोमोशन के लिए और आपकी पोस्चर को चेंज करने के लिए, यानी आपकी शरीर की मुद्रा को बदलने के लिए कौन सी पेशियां काम में आती है? स्केलेटल मसल्स। कौन सी मसल्स काम आती है? स्केलेटल। नेक्स्ट अगर हम बात करें विसरल्स मसल्स की अगर हम बात करें तो देखो ये ये बॉडी है मान लो, क्या है, और ये ऑर्गन है एक, इस बॉडी के अंदर क्या लगा हुआ है? ऑर्गन। तो यहां पर दो प्रकार की मसल्स रहती हैं। देखो पेरिटोनियम, पेरिटोनियम की बात करें तो पेरिटोनियम ही एक प्रकार से मसल्स बनाता है, और पेरिटोनियम के अंदर दो होती हैं, एक तो होती है पेराइटल और एक होती है विसरल। एक तो होती है पेराइटल और एक होती है विसरल, यानी पेराइटल और visceral is the part of peritoneum. तो आप ऐसे बोल सकते हो पेरिटोनियम पेराइटल और पेरिटोनियम विसरल। इनको आप इंग्लिश में याद रखें क्योंकि कहीं पर भी हिंदी में बहुत कम रेयर केस में आपको मिलेंगे, दिखने आपको पेरिटोनियम में लिखा हुआ ही मिलेगा। तो पेरिटोनियम पेराइटल और पेरिटोनियम विसरल। जो बाहर की लेयर होती है उसको पेराइटल कहते हैं और उसके नीचे जो होती है उसको विसरल कहते हैं। तो ये जो जितने भी ऑर्गन्स होते हैं वो बाहर से अंदर से सब देखो, जैसे मान लो ये है, ये ये मान लो लीवर है, ये क्या है? लीवर। तो ये बॉडी अंदर से घिरी हुई है विसरल के जरिए, और इसके ऊपर भी विसरल है, ऑब्वियसली पेराइटल के नीचे है लेकिन विसरल तो है ना। अगर आप इंटेस्टाइन की बात करो तो इंटेस्टाइन बाहर से भी विसरल से घिरी हुई है और इंटेस्टाइन के अंदर चले जाओगे तो भी वो किससे घिरी हुई है? विसरल से घिरी हुई है। तो यहाँ पर विसरल कुछ इस प्रकार से बहुत इस छोटी मसल्स होती हैं, इतनी बड़ी मसल्स नहीं होती। और अगर देखें तो these are the smooth muscles, बहुत स्मूथ मसल्स होती हैं। इनको कोई बहुत बड़ा फंक्शन अटेंड नहीं करना पड़ता, इनको कोई छोटा सा फंक्शन अटेंड करना पड़ता है। लाइक ट्रांसपोर्टेड, जैसे फूड जो है वो डाइजेस्टिव सिस्टम में पहुंचाने का काम, सही बात है, कर्मानुकुंचन गति करती है, पैरालिसिस मोमेंट जो होती है वो करती है, कर्माकुंचन गति करती है। लेकिन कर्माकुंचन गति बिना पेशियों के कैसे हो गई? जो भी मूवमेंट है, जो भी गति है वो बिना पेशियों की नहीं हो सकती ना। तो आपने खाना खाया और खाना खिसकता हुआ खिसकता हुआ आपके स्टोमक में जा रहा है, तो यहाँ पर कोई ना कोई पेशी तो काम आई। तो कौन सी पेशी काम आ रही है यहाँ पे? विसरल। कौन सी काम आ रही है? विसरल पेशी काम आ रही है, ठीक है। अगली अगर हम बात करें तो गैमिट्स, तो गैमिट्स की अगर हम बात करें तो देखो जो गैमिट्स हैं वो जैसे अंडाशय से ओवरी से ओवम रिलीज हुआ और ओवम रिलीज होके कहाँ, इसकी लोकेशन कहाँ तक जाएगा वो ओवम रिलीज होके, ओवम रिलीज हो गया ओवरी से, अब कहाँ तक जाएगा वो? फैलोपियन ट्यूब से होता है यूट्रस में आएगा। कहाँ आएगा? यूट्रस में आएगा। तो वहां आने के लिए उस फैलोपियन ट्यूब के अंदर कोई मसल्स है क्या जो उसको आगे खिसका रही है? उसके पास कोई जादू तो है नहीं। और दूसरी बात, इसके पास फ्लैजिला भी नहीं होता ओवम के पास। तो आप स्पर्म की बात कर लो तो इसके पास तो फ्लैजिला है, वो तो अपनी गति से जा रहा है, लेकिन आप ओवम को धक्का थोड़ी मार रहे हो। सिलेटेड होती है, लेकिन वो हाँ सीलिया होते हैं, छोटे छोटे सीलिया होते हैं, बट सीलिया के साथ भी यहाँ पे मसल्स होती है। कौन सी? विसरल मसल्स, मैंने बताया बहुत छोटी मसल्स होती हैं ये, ठीक है। तो आप इसका उदाहरण दे सकते हो। नेक्स्ट अगर हम बात करें कार्डियक, तो कार्डियक मसल्स नाम से ही पता लग रहा आपको, ये वे मसल्स हैं जो आपके हार्ट को असेंबल करती हैं, आपके हार्ट को मेकअप करती है, उसको डिजाइन करती हैं, वे मसल्स होती हैं। और हार्ट की अगर हम बात करें तो ये आपकी जो कार्डियक मसल्स होती हैं वो जीवन भर कभी नहीं रुकती। हर मसल्स रुकती है लेकिन कार्डियक मसल्स कभी नहीं रुकती। जैसे आप बोल रहे हो कि जैसे ये स्केलेटन मसल्स है, मैंने इसे काम नहीं करवाया तो रुकी हुई है, मैं ऐसे करूँगा तभी तो काम करेगी। आपने खाना खाया और खाना ही नहीं खा रहा तो वो पासिंग किससे करवाएगा? नहीं करवाएगा। लेकिन आप चाहे सो, चाहे उठो, चाहे खेलो, चाहे भागो, कुछ भी करो, आपकी कार्डियक मसल्स आपकी चलती रहेगी, नहीं तो आपका हार्ट जो है वो बंद हो जाएगा, हार्ट बीट करना ही बंद कर देगा और इससे व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। अगर आपसे कोई पूछ ले, प्रश्न बन जाए जीके का, शरीर की ऐसी पेशियों के नाम बताइए जो जीवन भर लयबद्ध रूप से चलती रहती है, कभी नहीं रुकती, मृत्यु के पश्चात ही रुकती है, मृत्यु होने पर ही रुकेगी, यानी उनकी रुकने का कारण ही मृत्यु है। अगर वो रुकेंगी तो मृत्यु है। तो वो कौन सी मसल्स है? Cardiac muscles. Assemble in branching form, ये सारी कार्डियक मसल्स की अगर हम बात करें तो कार्डियक मसल्स जो होती है ना वो छोटी छोटी ब्रांचिंग में होती है और कलेक्ट होकर कार्डियक मसल्स बनाती हैं। कैसी होती हैं? रेखित होती हैं। कैसी होती हैं? रेखित। देखो जहाँ ज़्यादा काम करना पड़ रहा है ना, आप इस चीज़ को समझो, वहाँ पर रेखीय मसल्स आ रही हैं, और जहाँ काम कम करना पड़ रहा है वहाँ पर स्मूथ आ रही है। तो ये रेखित होती हैं, इनवॉलेंट्री होती हैं, ऑब्वियसली इनवॉलेंट्री होंगी। ये आप चाहिए, आप जीके का पर्सन क्या आप वैसे भी आप बता दोगे भैया अनैच्छिक है, ऐच्छिक तो हो ही नहीं सकती, हृदय की मसल्स ऐच्छिक हो ही नहीं सकती। कैसी है? अनैच्छिक है, ठीक है।
अब देखो थोड़ा सा मैं और बताऊंगा, और ये जो आगे का है ना इसको मैं दो पार्ट में करता हूं क्योंकि एक पार्ट में आपको समझ में नहीं आएगा, तो कुछ लोकेशन है वो आप जान लो। हम स्ट्रक्चर ऑफ मसल्स की बात कर रहे हैं, तो स्ट्रक्चर ऑफ मसल्स की अगर हम बात करें तो जैसे मान लो मैंने एक मसल्स दिखाई है यहाँ पे, इस मसल्स के अंदर सबसे पहले जो चीज़ होती है उसको आप बोलते हो, जो मसल्स है ना वो बहुत सारे छोटे छोटे बंडल से बनी होती है। किससे बनी होती है? इनको आप फेसिकुलाई या पेशी बंडल कहते हैं। ये पेशी बंडल है, ये एक बंडल है, ये एक बंडल है, ये एक बंडल है। ऐसे कई बंडल आपस में मिलकर क्या बना रहे हैं? मसल्स बना रहे हैं। क्या बना रहे हैं? अब इन जो पेशी बंडल है इनके अंदर भी और छोटे छोटे क्या मिलेंगे आपको? मसल्स फाइबर मिलेंगे। तो आपको बात याद रखनी चाहिए कि मसल्स किससे बनी है? पेशी बंडल से। पेशी बंडल किससे बने हुए हैं? मसल्स फाइबर से। मसल्स फाइबर की अगर हम बात करें तो देखो ये मसल्स फाइबर दिखा रखा है यहाँ पर, एक मसल्स फाइबर। तो इस मसल्स फाइबर की अगर हम बात करें तो अब आपसे एक प्रश्न पूछ लिया जाए कि मसल्स फाइबर की हम बात कर रहे हैं, मसल सेल्स कौन सी होती हैं? तो यहाँ पर मसल्स फाइबर ही मसल सेल्स कहलाती हैं, ध्यान रखना। Muscles fibre is equal to muscle cell, तो ये ही मसल सेल है भैया आपकी, ठीक है। अब मसल्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर कुछ सार्को वर्ड यूज कर रहे हैं हम सेल के लिए, ठीक है। और आप अपनी सेल के बारे में पढ़ते हो तो आप साइटो यूज करते हो। क्या यूज करते हो? साइटो। तो बाहर की जो लेयर होती है उसको आप क्या बोलते हो? प्लाज्मा लेमा। क्या बोलते हो? लेकिन इसको क्या बोलोगे आप? सार्कोलेमा। क्या बोलोगे? सार्कोलेमा। इसके अंदर जो द्रव होता है उसको आप बोलते हो साइटोप्लाज्म। इसमें आप क्या बोल रहे हो? सार्कोप्लाज्म। ये जो द्रव है, ठीक है। अच्छा, वहां पे माइटोकॉन्ड्रिया बोलते हो आप, यहाँ पे बोलोगे सार्कोसोम। क्या बोलोगे? सार्कोसोम, ठीक है। अब एक चीज और है, इसमें दे भी रखा है, एनसीईआरटी ने मेंशन कर रखा है कि यहाँ पर एसईआर भी प्रेजेंट है। तो सार ये जो मसल सेल उसमें जो एसईआर होता है उसको आप स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम नहीं कहोगे, उसको आप क्या कहोगे? सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम। क्या कहोगे? सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। ये एक ही प्रकार की होती है, इसमें एसईआर ही होती है, चाहे इसको एसईआर मान लो या आप डायरेक्ट बोल दो सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम। इनके पास बहुत ज़्यादा मात्रा में कैल्शियम होता है, तो आपको पता होना चाहिए कैल्शियम यदि आपकी बॉडी में प्रॉपर रूप से जा रहा है तो आपकी जो मसल का जो संकुचन है, कॉन्ट्रैक्शन है, वो प्रॉपरली होता रहेगा, नहीं तो आपकी मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन सही से नहीं होगा। अब यहाँ पर आप देख रहे हो कि जो मसल्स सेल्स होती हैं वो मल्टी न्यूक्लियाई होती हैं, कई न्यूक्लियस भी यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, जैसे दिखा रखी है कई न्यूक्लियस यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं।
अब आपसे ये पूछ लिया जाए जो मसल्स फाइबर है वो भी किसी से बने हुए हैं, बिल्कुल बने हुए हैं, वो भी छोटे छोटे तंतुओं से बने हुए हैं जिनको मायोफाइब्रिल कहते हैं, पेशी तंतुक कहते हैं। क्या कहते हैं? पेशी तंतुक कहते हैं, ठीक है। ये जो पेशिक तंतुक का ये डायग्राम दिखा रखा है, और इस डायग्राम के अंदर आपको देखो ये जो सीन हो रही है वो जेड लाइन है, ये जो सीन हो रही है वो जेड लाइन है, ठीक है। और इसके अंदर गहरे स्ट्रिप और लाइट स्ट्रिप दोनों दिखा रखे हैं, ठीक है। तो इनकी हम बात करेंगे नेक्स्ट क्लास में, क्योंकि मैंने ये यहाँ पे इतना ही छोड़ दिया। नेक्स्ट क्लास में इसका एक अलग से वीडियो रहेगा, तो हम सिर्फ माइक्रोफाइब्रिल के बारे में पढ़ेंगे। तो एक बार आप रिवाइज कर लें इस चीज़ को कि मसल्स है, मसल्स जो बनी होती है वो बनी होती है किससे? पेशी बंडल से। पेशी बंडल बना होता है मसल्स फाइबर से, मसल्स फाइबर बना होता है मायोफाइब्रिल से, किससे? और मायोफाइब्रिल बने होते हैं एक्टिन और मायोसिन प्रोटीन से। किससे बने होते हैं? फिर इनकी मैकेनिज्म हम उसमें ही देखेंगे। क्लियर? तो देखो ये जो आपकी बुक जो एनसीईआरटी ने दे रखा उससे थोड़ा सा अलग हटके मैंने इस पे मेंशन किया है, तो आप इसको नोट ज़रूर करें। मैं एक एक करके छोड़ रहा हूँ, आप घर जाके इसका स्क्रीनशॉट भी ले लेना और यहाँ पे भी आप उतार लेना। देखो ये पहला हो गया आपका, ये।